हेलो दोस्तों, welcome to art and craft with Tagar. देखिए मैं कुछ प्लांट्स लेकर आई हूँ नर्सरी से, तो ये सब दिखा रही हूँ। देखिए ये पेंजी है, एक pitunia है, दो स्ट्रॉबेरी है, ऐसे टेबल का मिनी, और ये सब pitunia और ये सब लेकर आई हूँ, और कुछ हैंगिंग पॉट भी इसके साथ लेके आई हूँ। तो पहले ही मेरा garden रेडी हो गया, तो इस बार मैं आप लोगों को नर्सरी गई थी, मेरा सामने ही नर्सरी है तो, तो गई थी, तो ये सब पसंद आया तो मैं लेके आ गई। तो देखिए इसके लिए ऐसे जो पॉट है, ऐसे पॉट रहता है नीचे, ऐसे इसका फंसाने के लिए ये एक जगह दिया रहता है, इधर इसको फंसा देने से ये ऐसे इसके साथ अटैच हो जाएगा। तो ये मैं फोर पीस लेके आई हूँ। ये थर्टी फाइव करके, हाँ थर्टी फाइव करके ये पीस आया है, और ऐसे करके इसको लगा देने से ये लग जाएगा। देखिए और मेरा पहले भी garden तो रेडी कर ली हूँ, ये कुछ नया ही है। और देखिए मिट्टी मेरा पहले से रेडी हुआ है, और इसके नीचे होल देने के लिए होल है, लेकिन सब होल ठीक ठाक नहीं था, तो ऐसे कोई शार्प चीज़ों से ऐसे पतला करके कर देने से ही हो रहा है, नहीं तो ज़्यादा होगा तो फिर कोई चीज़ गर्म करके इसको होल करने से हो जाएगा। तो इसके नीचे ये जो थर्मोकोल हम लोगों को सामान पैकिंग के टाइम में आता है, वही वही इसके नीचे दे रहे, तो गमला जो है थोड़ा हल्का रहेगा, हैंगिंग है तो हल्का होने से क्या होता है, ज़्यादा प्रेशर नहीं पड़ेगा। देखिए ये जो है कोकोपीट है, तो कोकोपीट के साथ थोड़ा सा मिट्टी मिलाऊंगी और थोड़ा सा रेत, जो रेत है बालू जिसको बोलते हैं, इसको मिलाऊंगी। और इसमें नीम खली और जो कॉम्पोस्ट मिट्टी से मिट्टी में पहले से ही सब मिला के रखी थी, तो ये सब है। तो कि स्ट्रॉबेरी को ऐसे छोटा वाला पॉट में है, तो ऐसे इसको अच्छे से नहीं होगा स्ट्रॉबेरी। देखिए इसके नीचे भी नर्सरी से लेके आई तो ऐसे ही सब दिया हुआ है, तो उसको तुरंत दे दूँगा। और ये एक कपड़े टाइप इसमें तो लगा हुआ था, तो उसको निकाल दी, निकाल के ऐसे रख के इसमें पूरे में अच्छे से मिट्टी डाल दूंगी। फिर बाद में पानी देने से ये दब जाएगा, तो फिर बाद में हर हफ्ते इसको तो मेंटेन करना ही पड़ेगा, खाद देना पड़ेगा सारे प्लांट्स में। जो वो देखिए हो गया। और ये स्ट्रॉबेरी पिछले साल का एक ही बच गया था, दो लगाई थी तो एक सा बच गया था, तो इसको भी निकाल के दूसरे वाला पॉट में इसको हैंगिंग पॉट में डाल दूंगी। थोड़ा सा इसका ज़्यादा मिट्टी है तो इसको थोड़ा सा निकाल के फिर इसमें डाल देंगे और एक पॉट में। और ये जो पेंजी वगैरह है ये सब दो ही लेके आई हूँ। पेंजी flower दिखने में बहुत सुंदर होता है, तो कलर तो अभी पता नहीं है कौन सा कलर आया है मेरे पास, तो खिलने के बाद ही पता चलेगा। देखिए ये जो शायद सान कुछ बोलते हैं, इसका नाम मैं भूल गई हूँ अभी। तो ये किसी से मैं लेके आई हूँ, मेरा पास पहले था ख़राब हो गया, तो अभी किसी के पास हुआ था तो थोड़ा सा मैं कट लेके आई हूँ। और ये देखिए ये पेंजी लगा रही हूँ। और सारे जो प्लास्टिक और जो flower है वो जैसा है ऐसे ही रख देंगे। और वो एक पर्पल कलर का जो flower है ग्रो बैग में है, तो उसको भी रख देंगे ऐसे ही।
देखिए, एक ही में मैं दो लगा रही हूँ और गमला खाली नहीं है तो एक में ही दो लगा दूँगी। पूरा हैंगिंग कर देने से क्या है, इस बार ज़्यादा प्लांट मैं लगा पाई हूँ, ऊपर में पूरा हैंगिंग आ गया। और ये सब तो पहले ही लेके आई थी, ये हुक टाइप का है, जो मग होता है, मग टाइप का है तो इसमें ये पिट, pitunia एक लगाई थी, मर गया था तो वही pitunia और एक लेके आई हूँ एक्स्ट्रा तो इसको भी लगा देंगे। और इसको हर हफ़्ते खाद देना पड़ेगा इसको तो देखिए थोड़ा थोड़ा करके जो नया लगाई हूँ उसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डाल देंगे। फिर नीचे जब मिट्टी जब कम हो जाएगा तो फिर बाद में मिट्टी डाल देंगे, ऐसे करके थोड़ा थोड़ा करके मिट्टी पानी डाल दूँगा। जब भी मैं Repoting करती हूँ करती हूँ तो शाम के टाइम में करती हूँ और सुबह फिर ये दिन में सुबह नहीं करती हूँ। सुबह करने से क्या पूरा दिन धूप लगता रहता है और शाम के टाइम में करता करने से क्या होता है, रात को ऐसे ये पूरा ठंडी में रहती है तो पेड़ जो है, पौधे जो है अच्छे से जड़ पकड़ लेती है। देखिए पूरा मेरा garden ऐसे हैंगिंग लग रहा है, ये शाम के टाइम में है। देखिए वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना। और कोई चीज़ देखना है तो आप लोग बता सकते हो, मैं पूरी तरह से कोशिश करूँगी। और।